मानी सभापती महोदे आज जब इस राश्टी राजधानी छेतर विदेख के उपर मैं समर्थन करने के लिए खड़ा हुआ हूँ तो पहले मैंने विपक्ष के विद्वान वक्ता महोदे का वक्ता वे सुना तो मुझे विचित्रता कनभव हुआ और संपूर्विपक्ष को देखकर विश्मे हो रहा है विचित्रता इसलिए कि उन्होंने कहा कि I have not seen any parallel anywhere तो मैं भी कहना चाहता हूँ ये पहली बार ऐसा हो रहा है कि किसी देश की राश्टी राजधानी में उस देश की केंद्र सरकार के की शक्तियां उससे अधिक शक्तियां किसी और की होनी चाहिए मेरे विचार से दुनिया में ऐसा कोई दूसरा उधारण देखने को नहीं मिलेगा So I support what अभिशेक मनु सिंग्वी जी has said I am unable to find parallel anywhere in the world दूसरा विशे जो मैंने कहा कि विस्मय कानुभो क्यों हो रहा है अभी देखे उन्होंने दो बार सुपर सीएम सुपर सीएम प्रयोक किया Constitutional पद पर बैठे हुए बेक्ति के लिए मगर महुदे इस देश ने बगएर समवैधानिक पत पर बैठे हुए सुपर पीएम दस साल तक देखा है और मैं ये कह रहा हूँ कि अभी मैंने कितना सुन्दर सावंजस्य देखा कि उन्होंने कहा कि समय कम हो रहा है तो आम आद्नी पार्टी वालोंने का हम भी समय देने को तयार है सारे विपक्ष को देखके विसमे होता है कि कॉंग्रेस पार्टी जिसका की तीन राज्यों में इस्तिती ये रही कि गुजरात में वोट हाफ कर दिया बिल्कुल बता रहे हैं सुनिये तो अरे सुनिये तो बता रहे है सुरी कुजरात में पार्टी जिसका का वोट वोट हो गया जोक्टर विशेक सिंग्वी वोट होट इन राफ अटेंशन इस इस देकोरम अव भी हाउस नो नो यस यस आपने पार्टी जिसकी मोट अरे साब बहुत सारे शेयर गोले तो आटिनेंस के पार्ट नहीं थे हम भी बता रहे हैं आपको आई विल हव तो नेम यू देखे इनकी सिटी यह है अरे साब क्या शिद्दत दिख रही है एक उसरे को सपोर्ट करने में देखे इनकी सिटी यह मैं सिर्व यह कहना चाहता हूँ कि गुजरात में कॉंग्रेस का वोट हाफ कर दिया पंजाब में इनका स्विच आफ कर दिया दिली में साफ कर दिया और आपने इंको माफ कर दिया और उसके माफी के बाद भी मुझे लगता है अब शेक बनु सिंग्वी जी ने कहा था तो मैं भी यह कहना चाहता हूँ आप साथ में आए हैं दिली के इस बिल पे दिली की जनता के लिए आए हैं या किसी और कारण से आए हैं ये दिली की समझदार जनता समझती है तो मैं भी एक पंक्ति कहना चाहूँगा कि शाम तक सुबह की नजरों से उतर जाते हैं इतने समझोतों पे जीते हैं कि जमीर भी मर जाते हैं अब यह एक समवैधानिक विशे है समवैधानिक विशे है कि यह जिस प्रकार से संविधान में लागू होना चाहिए परंत उसके साथ राजनेतिक टीका टिका टिपणी की जा रही है तो एक सैध्धान्तिक विशे भी आता है तो मैं संविधानिक और सैध्धान्तिक दोनों विशेओं का जवाब दूँगा I will reply both the constitutional and conceptual aspect देखे मानिये ग्रहमंत्री जी ने लोग सभा में बहुत इसपष्ट किया था कि दिल्ली पूर्ण राज्य नहीं है ये एक विशेश च्रेणी का union territory है यानि विशेश च्रेणी का संग शासित राज्य है वैसे मुझे लगता है संग शब्द आते ही बेचैनी ज़्यादा हो सकती है दूसी तरफ और संग शासित से बेचैनी और हो सकती है इसलिए मैं union territory वर्ड प्रयोग करूँगा It is a special category of union territory और वैसे भी आजकल अंग्रेजी के पृती बहुत ज़्यादा है क्योंकि अपने गंडबंदरों का भी नाम अंग्रेजी में ही ज़्यादा रखा जा रहा है संविधान में जो भाग आठ में वैसे तो जब मैंने टीवी चर्चा के दौरान कई बार विपक्ष के लोगों से INDIA का हिंदी फॉल फॉल फॉर्म पूछा तो पहले दिन तो लोग गूगल देख के भी नहीं बता भाई अब मैं कहना चाहता हूँ कि संविधान के भागाठ में उनलिखित प्रावधानों के अनुसार अब रिस सुनिये बाना देखें संविधान के भागाठ में उनलिखित प्रावधानों के अनुसार अनुचेट 239 से 242 तक सम्विधान में इस विशे का पूर्ण वर्डन है अनुचेट 239 AA में इसका विशेश प्रावधान किया गया है यदि उसके क्लॉस को 239 AA 3B को देखें तो संसत को दिल्ली संग राज्य युनियर इंटेर्टरी से सम्बंदित किसी भी विशेश पर कानून बनाने का पूरा अधिकार है इसमें किसी भी प्रकार का कोई संशे नहीं है सर्वोची नियाले के जिस निरणे का बार बार उलेक किया जाता है और हमारे विरोधी उसको अपने हिसाब से प्रयोग करते हैं उसमें भी बहुत साफ देख लें कि 105 पेज के उस निरणे में कहीं पर भी सर्वोची नियाले ने संसत के द्वारा दिल्ली के बारे में कानून बनाये जाने के विशे के उपर किसी प्रकार की कोई टिपड़ी नहीं की है इसके बाद भी नियाले के आदेश में पैरा 161 और 162 को कई बारों लेक किया जाता है परंत यदि पूरे संदर्व में देखें तो पैरा 86, 95 और पैरा 164 F को पढ़ें तो वहाँ पर संसत के द्वारा दिल्ली के संदर्व में किसी भी विशे के उपर कानून बनाने की शक्तियों का विदिवत अनमोधन है कहीं पर निगेशन नहीं है और इस पश्टा के साथ इसकी आवशक्ता क्यों थी? ताकि शासकी आदेश को एक विधाई शक्ति भी मिल सके एक्जिकुटिव ओडर को एक लेजिस्लेटिव पावर भी मिल सके इसलिए उस असपश्टा को दूर करने के लिए ये आवशक्त था इसलिए मैं इस बिल का समर्थन करता हूँ अब कई बार लोग कहते हैं साब अध्यादेश की आवशक्ता क्यों थी? वैसे तो मानीक रह्मंत्री जी ने भी इस विशे को लोगसभा में बताया था अभिशेक मनु सिंग्वी जी ने कहा कि 19 तारिक को अध्यादेश क्यों आया? शायद उन्हें ध्यान हो कि दिल्ली सरकार में जैसे ही चंद दिनों में ताकत मिली तो सबसे पहले किन फाइलों के बारे में? सतरक्ता के साथ सतरक्ता विभाग की फाइलों के बारे में कारवाई की गई मीडिया में प्राप्त समाचारों के अनुसार सतक्ता सचिव ने या रिपोर्ट किया कि रात नो बजे मंत्री के द्वारा उनको कॉल किया गया सुबेरे तीन बजे तक वा कारवाई चलती रही 66 से अधिक फाइले मंगाई गई और उन्होंने उपराजपाल महोदे को या आशंका भी वेक्त की कि उसमें कई ऐसी फाइले थी जो की गोपनिय थी और उसके अनुसार उन फाइलों में किसी भी प्रकार की छेड़शाड़ भी संभव है अब मुझे बहुत आश्यर होता है कि दिल्ली में बाढ़ आई तो दिल्ली फ्लट कंट्रोल अथारिटी की बैठक तो दो साल से नहीं हुई मगर विजीलेंस की फाइले और नाइट सर्च की गई तो मेरे विचार से और ये सर्च 16 और 17 माई की रात का था तो मानी हुई बात है जब ऐसी परिस्टी नजर आएगी तो उसके एक दो दिन के अंदर अध्यादेश की आवश्चक्ता अम्मैसूस होगी यहां मैं एक और बात भी कहना चाहता हूँ कि बिरोक्रेसी पे नियंतरण की बात आम आदनी पार्टी की सरकार के द्वारा की जाती है तो यह लोग तो अपनी एक पैरलल बिरोक्रेसी भी बना चुके है क्योंकि अनेक प्रकार के समाचार पत्रों में आया है कि कई ऐसे लोग जो की आम आदनी पार्टी के पदादिकारी हैं वो सरकारी पदों पर भी विद्धिमान हैं और सरकारी पदों पर रहते हुए सरकारी शक्तियों का भी उप्योग कर रहे हैं वैसे ये लोग बहुत दावा करते हैं इनोंने बहुत सारी चीजे फ्री दी, फ्री दिया, कुछ सो रुपए दिली की जंता को कुछ मामलों में फ्री मिला, और अपने लोगों को कई मौकों पे, कई जगहों पे, दर्जनों से ऐसे लोग हैं, जिनको लख लख डेडड़ लख की तंखाहें मिली, और यदि आरोपो को देखा जाए, तो करोडों रुपए के घोटालों के आरोप है, एक कहावत होती है, माले मुफ्त, दिले बे रहम, तो मैं कहना चाहँगा, इनकी तो इस्सीती यह है, कि माले मुफ्त, दिले बे रहम, दिली पे सितम और करोडों हजम, अब एक और बात, जो नियंत्रन की बात है तो मैं ध्यान दिलाना चाहता हूँ इस दिल्ली प्रदेश में एक मात्र ऐसा प्रक्रण हुआ जो पूरे देश की इतिहास में बहुत विचित्र था कि दिल्ली के मुख्य सचिवने दिल्ली के मुख्यमंत्री आवास के अंदर अपने साथ मैन में लगाओं ये दर्शाता है कि ब्यूरोक्रेसी को नियंत्रन करने की जो छटपडाहट है उसमें वास्विक्ता में वो फितरत क्या है और मैं एक टेक्निकल पॉइंट कहना चाहता हूँ डिल्ली का कोई स्टेट काडर नहीं है जैसे राज्यों का कैडर होता है तो राज् हम सब इपक्ष से पूछना चाहता हूँ कि अधि दिल्ली के एक अधिकारी का ट्रांसफर गोवा होना है और दिल्ली के सीयम की उस पर एफसुलूट एथारिटी होगी तो यह कैसे संबह हो सकता है इसलिए यहां आवश्यक है कि इस विशय के उपर केंदर सरकार की शक्तिय परिभाशित है अब एक दूसरी बात भी है दिल्ली में स्टेट कैडर भी नहीं है यानि जैसे स्टेट पॉलिक सरीस कमिशन होता है और राज जी के कैडर होते हैं तो यहां भी दानिक स्कैडर है यानि दानिक स्कैडर में भी तीन चार यूनियन टेटरी आती है दमंदीव और अन्य अब दानिक स्कैडर के एक अधिकारी की जरुवत यदि अंडमान में या दमंदीव में भी होगी और दिल्ली का मुख्यमंत्री यह तैय करेगा तो क्या यह संबैदानिक दृष से उचित है इसलिए मैं कहना चाहता हूं कि माननी ग्रेमंत्री जी ने जो यह किसी भी प्रकार का वे होगा तो वह मंत्री की शक्ती से बाहर होगा और वह एलजी के पास जाएगा